नमस्कार, समाचार क्यारी न्यूज में आपका स्वागत है। सभी प्रकार की लेटेस्ट खबरे पाने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूले। जैसा कि हम सभी जानते हैं कि आज की समय में महिलाओं के साथ होते अपराद अपनी चरम सीमा पर हैं, जिससे महिलाओं में असरक्षा की भावनपन अपने लगी है। महिलाओं अपने घरों से बाहर निकलने में भी असहज मैसूस करने लगी हैं। इसी समस्या को मध्य नज़र रखते हुए, इस रविवार को विशेश रूप से जजजर पहुँचे हर्याना के पुलिस महानिर देशक श्री बलजीत सिंग सिंधू। उन्होंने पत्रकारों से रूबरू होते हुए कहा कि महिलाओं के सुरक्षा एवं सम्मान को सो निश्चित करना तता महिला विरुत अपरादों को रोकना पुलिस की पहली प्राथमिक्ता रहेगी। जल्द ही दो नए महिला पुलिस थाने चर्खा दादरी तता हासी में खोले जाएंगे। उन्हों ने कहा कि क्राइम कंट्रोल के लिए प्रदेश में स्पेशल टास्क फोर्स का भी गठन किया जाएगा। साथ ही डाइल हन्रड के नाम से एक मुख्य कंट्रोल रूम पंचकुला में बनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि वर्तमान सरकार में महीला पुलिस कर्मचारियों की संख्या छे परसेंट से बढ़कर दस परसेंट से अधिक हो गई है। जिससे प्रदेश में महीला बटालिन बनाने की मंजूरी मिल गई है। उन्होंने बताये कि आमजन की सुरक्षा हेतु प्रदेश के हर थाने में मित्र कक्ष तथा काउंसलर नियुक्त किये जाएंगे। उन्होंने कहा कि लूट पार्ट, चेन स्नाचिंग, चीना जप्ती, आदी के दोशियों की सूचना देने वाले को एक लाख रुपे तक का इनाम दिया जाएगा तथा प्रतेक अपराद के खिलाफ कड़ी कारेवाही की जाएगी। प्रेस्वार्ता के पश्चात पुलिस महानिर्देशक ने सभी पुलिस अधिकारियों के साथ बैठक ली तथा अपरादों को रोकने के लिए दिशानिर्देश दिये गए। बैठक के पश्चात चजर पुलिस लाइन का निरिक्षन किया गया। इस दोरान पुलिस लाइन में पुलिस महानिर्देशक बलजीत सिंग सिंदू, पुलिस महानिर्देशक रोतक मंडल के श्री नवदीप सिंग, SSP सतीश बालन तथा अतिरिक्त पुलिस अधिकारी हिमांशु गर्ब द्वारा पौधार रोपन किया गया। उसके पश्चात पुलिस पब्लिक स्कूल का निदिक्षन करते हुए स्कूल प्रबंदन को हर तरह से सहयोग करने का आश्वासन दिया गया।